दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे नुस्खे को बना कर दिखाऊँगा। यदि आप इसके सिरफ एक चमच को दूद में या पानी में मिला कर पी लेते हैं तो दोस्तो आपके सरीर की नसों की ब्लोकेज दूर हो जाएगी। हड़ियों का दर्द, जोड़ों का दर्द, कंदे, कमर, हाथ और घुटने का दर्द दूर हो जाएगा। खराब से खराब कोलोस्टॉल को दूर करेगा, अच्छे कोलोस्टॉल की मातरा को बढ़ाएगा, आपको डाइबटीज होने से बचाएगा, दोस्तो दिल की बीमारियो का इलाज करेगा और जिस इनसान को नसों में कमजोरी है नसों में सूजन या दर्ध है या चक्कर आता है या फिर सरीर में कहीं भी blockage की समच्य है तो उनकी लिए भी ये एक चम्तकारी ओस्ती है और दोस्तों यदि आपको इनमे से कोई भी समच्य है नतीजे दिखाई देंगे दोस्तों आपका सरीर निरोगी बनना सुरू हो जाएगा दोस्तों क्योंकि इस नुस्खे के अंदर हमने ऐसी ऐसी सामगरी का प्रयोग किया है जो आपके सरीर के लिए एक चमतकारी दवा है और आपको सरीर के 200 रोगों से बचाकर रखेगी यानि 200 रोगों का ये एक इलाज है कारगर इलाज है तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने ये नुस्खा बनाना कैसे हैं दोस्तों आपने इस नुस्खे को बनाने के लिए जो सबसे पहली समगरी चाहिए वह चाहिए दोस्तों अलसी और अलसी के लेने हैं आपने पांच बड़े हैं चाहे आपको अपनी आँखों की रोशनी को बढ़ाना हूँ या पाचन को मजबूत करना हूँ मुटापे से छुटकारा पाना हूँ दोस्तो आप सब के लिए अलसी एक वर्दान की त्रहें काम करती हैं क्योंकि ये डायबटीज को दूर करेगी हर त्रहें के दर्द से आ बाहर निकल जाए और ये मैंने सेख लिया और ये मेरे अलसी रेडी हो गई अब जो दोस्तो इसमें दूसरी समगरी आपने मिलानी है वो मिलानी है सोंट सोंट का मिलाना है आपने आदा चोटा चमच आदा चाय वाला चमच ये होता है दोस्तो सोंट पाउडर आपने इसका प्रयोग करना है दोस्तो सोंट नसों की ब्लोकेश को खोलने के लिए बहुत आदेक चमतकारी है आपके चहरे पर नया गलो लाती है खून को साप करती है और सभी परकार के दर्द से छुटकारा दिलाने में भी बहुत कारगर है हड़ियों की कमजूरी का इलाज करती है आपने ये इसके अंदर मिला दिया पहले अलसी का पाउडर बना लेजे गराइंट करके उस पाउडर में आपने सोंट के पाउडर को मिला देना है अब जो तीसरी चीज इसके लिए चाहिए वो चाहिए दोस्तो मसालों की दोस्तो दालचीनी का भी आपने लेना है आदा चोटा चमज आदा टीस्पून दोस्तो दालचीनी किसी भी नुस्खे के साथ यदि मिल जाती है तो उस नुस्खे की पावर को सो गुना अधिक बढ़ा देती हैं ये मैं आपको बहुत सारी वीडियो में बता चुका हूँ दोस्तो दालचीनी आपके सरीर को निरोगी रखने का काम करती है इम्यून पावर को बढ़ाती है मुटापे से छुटकारा दिलाती है हाई बीपी जैसे बेमारियों को दूर करती है नसों की बलोकेस को दूर करती है सूजन की समस्या का कारगर इलाज है तो दोस्तो आपने इसके आदे चमच का पावडर इसके अंदर डाल देना है आदा छोटा चमच पावडर अब जो चोथी इसके लिए सामगरी आपको चाहिए वह चाहिए दोस्तो एंटी सेप्टिक होस्ती आपने प्रियोग करना है हल्दी का हल्दी कभी आपने छोटा आधा चमच पाउडर लेना है और ये इसमें डालतेना है दोस्तो हल्दी एंटी सेप्टिक होती है दर्द को दूर करती है खून को पतला करती है चहरे पर नया गलो पूलाती हैं, सरीर की कंजोरी को मिल्टाती हैं, डाइबटीज रोगियों के लिए बहुत अधिक कारगर है, तो दोस्तो आपने इन चारों को इसमें मिलाना है, और हल्दी का प्रोपर प्रियोग करने के लिए आपने इसमें मिलानी है, दो काले मिर्च भी, वो ओप्सनल है, आप मिलाएं या ना मिलाएं, पर यदि आप मिलाएंगे, तो आपको बहुत अधिक फाइदा होगा, सिर्फ दो काले मिर्च का अपने प्रियोग करने हैं, और उनको भी इसके अंदर डाल देना है, कोट कर, अब दोस्तो ये हो गया आपका मिसरन रेडी, ये हो गया आपका पाउड रेडी, आपने इसको अच्छी त्रहें से मिक्स कर लेना है, ये है वो आपका नुस्खा, जो आपके सरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाएगा, ब्लोकेज को हटाएगा, हाड़ियों की कमजोरी और दर्द का इलाज करेगा, कोलोस्टोल को सही करेगा, डायप हमने इसमें काली मिर्च का प्रयोग इसलिए किया है, ताकि जो हमने इस नुस्खे के अंदर हल्दी मिलाई, उसका आपको प्रोपर फाइदा मिले, अब दोस्तों आपने इसके एक चमच का सेवन हर रोज रात को सोते समय करना है, या तो आप दूद में इसको मिलाकर सेवन और यदि पानी में मिलाई, तो आप ऐसे ही सेवन कर सकते हैं, आप एक चमच खाकर ओपर से आप पानी पी लीजिए, या इस नुस्खी के साथ भी मिस्री का प्रयोग भी कर सकते हैं अपने सवाद के लिए, लेकिन यदि आपको डायबटीस है, तब आपने मिस्री का प्रय निकाल देगा, कबज जैसी बीमारी का एक दिन में ही इलाज करतेगा, पेट की गैस को नसों से खीच कर बाहर निकाल देगा, नसों की ब्लोकिज को दूर करतेगा, और आपके पूरे सरीर को निरोगी बना देगा, तो दोस्तों देर किस बात की हैं, आप भी इस नुस्खे को आज ही बनाए और इस नुस्खे का प्रियो कीजिए, और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दीजिए, तो दोस्तों ये थी हमारी वडियो, यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेर जरूर कीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, और सब्सक्राइबर बटन के साथ, जो बैल का इकोन है, उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वडियो की नोटिपकेशन आते रहे, धन्यवाद दोस्तों.